नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के सामने आई हूँ उत्तर प्रदेश सचिवालय से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना लेकर। और आज का विषय है कि सहायक समीक्षा अधिकारी को किस प्रकार की आवास की सुविधा मिलती है। सहायक समीक्षा अधिकारी को क्या आवास की सुविधा शासन द्वारा उपलब्ध कराया जाता है, उन्हें किस टाइप का आवास उपलब्ध कराया जाता है तथा आवास में किस प्रकार की सुविधाएँ उनको उपलब्ध कराई जाती है आदि संबंधी विभिन्न जो पहलू है, इससे संबंधित जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को दे रही हूँ। तो आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश सचिवालय के सहायक समीक्षा अधिकारी को किस प्रकार के आवास की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। तो सबसे पहले बताऊँ, प्रदेश के सर्वोच्च संस्थान उत्तर प्रदेश सचिवालय में सहायक समीक्षा अधिकारी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और शासन द्वारा उनको आवास की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। और सहायक समीक्षा अधिकारी को टाइप टू का आवास उपलब्ध कराया जाता है। टाइप टू का तात्पर्य है कि ऐसा आवास जिसमें दो कमरा, एक हॉल, एक बाथरूम, एक किचन और चारों तरफ से यह घर लगभग फुली वेंटिलेटेड होता है, खुला होता है, ताकि किसी भी प्रकार की समस्या सहायक समीक्षा अधिकारी को आवास से संबंधित न उत्पन्न हो पाए। और ख़ास बात है कि यदि सहायक समीक्षा अधिकारी को लगता है कि यह आवास उनके लिए उचित नहीं है या किसी प्रकार की दिक्कत उनको महसूस हो रही है, तो तत्काल ही आवास परिवर्तन के संबंध में उनके द्वारा एक प्रत्यावेदन राज्य संपत्ति विभाग में दिया जाता है। तत्क्रम में उनको एक परिवर्तित आवास उपलब्ध कराने की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। तो साथियों, आज आपने जाना कि सहायक समीक्षा अधिकारी को टाइप टू का आवास प्रदान किया जाता है और उस आवास में हर प्रकार की सुविधाएँ मुहैया कराई जाती है। समय समय पर उस आवास का रंगाई पुताई के साथ साथ जो भी समस्याएँ होती हैं उसके निदान से संबंधित भी सुविधाएँ दी जाती हैं। तो साथियों, इसी महत्वपूर्ण सूचना के साथ मैं Seema Gupta आप सभी से विदा लेती हूँ। नमस्कार।